जय हिंद फ्रेंड्स। तो आज की इस वीडियो में हम BSc third semester, BSc third semester fifth यानी कि बीएससी थर्ड ईयर है आप लोगों की और सेमेस्टर फिफ्थ का एग्जामिनेशन 2023-24 का क्वेश्चन पेपर लेकर आए हैं, जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन पेपर है होम साइंस का, जो आपके एनईपी के तहत जो आप लोगों की परीक्षा हो रही है उसके लिए हम लोग आपके लिए क्वेश्चन पेपर लेकर आए हैं। इसमें हम वो सभी क्वेश्चंस देखने वाले हैं जो आपके होम साइंस सब्जेक्ट के लिए इंपॉर्टेंट है और इसका जो पार्ट है वो है सरफेस और मेंटेंशन ऑफ फैब्रिक्स। ये है, इसमें आपको टू आवर्स का समय दिया जाता है और आपको मैक्सिमम मार्क आपका 75 नंबर का होता है। कितने नंबर का होता है? 75 नंबर का ये क्वेश्चन पेपर होता है। पेपर कोड आपको यहाँ पर दिया गया है A one three zero five zero one T. ये आपका पेपर कोड है। ये आपका BA third year semester fifth semester examination 2023-24 का क्वेश्चन पेपर है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके। तो यहाँ पर आपको कुछ दिए जाते हैं, सबसे पहले समझ लेते हैं। यहाँ पर लिखा है, इस प्रश्न पत्र में तीन खंड है, आ बा सा है। सभी खंडों के निर्देशानुसार आपको प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। इसके बाद दूसरा क्या निर्देश आपको दिया गया है? दूसरा निर्देश दिया गया है, अभ्यर्थी प्रश्नों के उत्तर क्रमानुसार लिखे। यदि किसी प्रश्न के कई भाग हों तो उनके उत्तर एक ही तारतम्य में लिखें। यानी कि अभ्यर्थी में अगर उत्तर आपको क्रमानुसार लिखने हैं, यदि किसी प्रश्न के कई भाग हों तो उनके उत्तर एक साथ आपको लिखने होंगे। क्या करना होगा? एक साथ लिखना होगा। और साथ में यहाँ पर निर्देश दिया गया बी कॉपी उपलब्ध नहीं कराई जाएगी, यानी कि एक कॉपी में आपको पूरा क्वेश्चन पेपर करना होगा और आपको बी कॉपी उपलब्ध नहीं कराई जाएगी। सबसे पहले हम खंड आ पर आ जाते हैं। तो सेक्शन ए हमारा है, जिसमें शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होंगे, आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। और यहाँ पर आपका जो एक क्वेश्चन है वो कितने नंबर का होगा? पाँच नंबर का होगा। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, प्रत्येक प्रश्न पाँच अंकों का है। All questions are compulsory, each question carries five marks, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन आपका पाँच नंबर का है। और इस प्रकार आपके नौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, तो इस प्रकार आपके पैंतालीस नंबर का खंड आ वाला हो जाता है। पहला क्वेश्चन क्या है? Explain the different method of dyeing. क्या है? रंगाई की विभिन्न विधियां समझाइए। ये रंगने की जो विभिन्न विधियां हैं वो आपको यहाँ पर समझानी है। इसके बाद है what are types of fabric. क्या है? What are types of fabric. कपड़े कितने प्रकार के होते हैं? क्या है? कपड़े कितने प्रकार के होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है draw some designs of Gujarat Patola. क्या है? Draw some designs of Gujarat Patola, यानी गुजरात के पटोला की कुछ डिजाइन बताइए। इसके बाद डी पार्ट है write down the type of kantha embroidery, यानी कंथा कढ़ाई के प्रकार लिखिए। क्या है? कांथा कढ़ाई के आपको प्रकार लिखने हैं। Write down the types of kantha embroidery.
इसके बाद ई पार्ट है इसी का, difference between dye tie and dye of Rajasthan and Gujarat. क्या है डिफरेंस बिटवीन आपको बताना है टाई एंड डाई राजस्थान की जो है एंड गुजरात में क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पर राजस्थान एवं गुजरात के बंधेज में क्या अंतर है, क्या है राजस्थान एवं गुजरात के बंधेज में क्या अंतर है, ये आपको यहाँ पर बताना है। इसके बाद इसका एफ पार्ट आ जाता है। तो एफ पार्ट में हमसे क्या कह रहा है, write a short note on zari border saris of Rajasthan. क्या है, जरी बॉर्डर या फिर जारी बॉर्डर साड़ीज ऑफ राजस्थान, ये आपको शॉर्ट नोट लिखना है। हिंदी में समझ लेते हैं। राजस्थान की जरी बॉर्डर की साड़ी पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। क्या लिखना है, राजस्थान की जरी बॉर्डर की जो साड़ी होती है उस पर आपको एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी होगी। इसके बाद जी क्वेश्चन है, write a note on mercerising finish. क्या है, write a notes on mercerising finish, मर्सरीकरण परिसज्जा पर एक टिप्पणी लिखिए। क्या है, मर्सरीकरण परिसज्जा पर एक टिप्पणी लिखिए, यानी कि write a note on mercerising finish. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी का, describe in brief the factors affecting family clothing. पारिवारिक परिधान को प्रभावित करने वाले कारकों का संक्षेप में वर्णन कर जी। क्या है, पारिवारिक परिधान को प्रभावित करने वाले कारकों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। इसके बाद आई पार्ट है, what is the process of dry cleaning clothes, यानी कि कपड़ों को ड्राई क्लीन करने की प्रक्रिया क्या है। यानी कि ड्राई क्लीन का मतलब साफ और क्या करना है, साफ और सुखाने की प्रक्रिया क्या है, कपड़ों की ड्राई क्लीन प्रक्रिया क्या है, ये आपको यहाँ पर समझाना है। What is the process of drying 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 cleaning clothes, क्या है, what is the process of dry cleaning clothes की प्रक्रिया के बारे में आपको समझाना है। इसके बाद खंड बा आ जाता है। तो खंड बा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होंगे, इसमें आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर आपका खंड बा शुरू हो जाता है। यहाँ पर लिखा है attempt any one of the questions from the following, each questions carries fifteen marks. कितना, 15 मार्क्स का क्वेश्चन आपका है। यहाँ पर है निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न 15 अंकों का है। क्या है, निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का है, 15 अंकों का है। कितने नंबर अंकों का है, 15 अंकों का है। तो यहाँ पर क्या है, सबसे पहला क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन आ जाता है, give extensive information of any three Indian traditional textiles. Bharat की किन्हीं तीन परंपरागत वस्त्रों की विस्तृत जानकारी दीजिए, यानी कि भारत के तीन परंपरागत वस्त्रों की विस्तृत जानकारी आपको यहाँ पर देनी है। क्या करना है, विस्तृत जानकारी आपको यहाँ पर देनी है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, What do you understand by weaving, describe any three weavings. यानी कि आपको क्या करना है, what do you understand weaving से आप क्या समझते हैं, डिस्क्राइब एनी थ्री वीविंग्स, यानी कि बुनाई, वीविंग को क्या कहते हैं, बुनाई को किसको कहते हैं, वीविंग को क्या कहते हैं, बुनाई कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, बुनाई से आप क्या समझते हैं, किन्हीं तीन बुनाइयों का वर्णन कीजिए। क्या है, बुनाई से आप क्या समझते हैं, किन्हीं तीन बुनाइयों का वर्णन कीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, what is the meaning of stencil printing, describe the advantages and disadvantages of stencil printing. क्या है, what is the meaning of stencil printing, describe the advantage and disadvantage of stencil printing. तो यहाँ पर क्या है, स्टेंसिल छपाई का क्या अर्थ है, स्टेंसिल छपाई के लाभ हानि का वर्णन कीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, write down the different aims of finishing of finishes of fabrics in detail. क्या है, write down the different aim of finishes of fabrics in detail, यानी कि वस्त्रों की परिष्कृत एवं परिसज्जा के विभिन्न उद्देश्यों का विस्तार से समझाइए। क्या करना है यहाँ पर, वस्त्रों के परिष्कृत यानी कि निर्माण के और जो है परिसज्जा यानी कि खत्म करने के उद्देश्य क्या हैं, क्या हैं। तो यहाँ पर वस्त्रों के परिष्कृत एवं परिसज्जा के विभिन्न उद्देश्यों को विस्तार से लिखिए। इसके बाद खंड सा आ जाता है, तो इसमें भी आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होंगे। और यहाँ पर आपका प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, पंद्रह का नंबर क्वेश्चन होगा और आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना होगा। पहला इसमें क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, explain in details about storage and care of clothes, यानी कि वस्त्रों की सुरक्षा एवं उनके रख रखाव के बारे में विस्तार से बताइए। क्या आपको बताना है, वस्त्रों की सुरक्षा क्या है एवं उनके उनके रख रखाव के बारे में विस्तार से आपको वर्णन करना है। तो explain in details about storage and cares of clothes. इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, what is the difference between dyeing and printing, describe different types of printing. यानी कि डिफरेंस आपको डाइंग और प्रिंटिंग में क्या डिफरेंस है वो बताना है और कितने डिफरेंट टाइप्स ऑफ, कितने प्रकार की प्रिंटिंग होती है। रंगाई एवं छपाई में क्या अंतर है, छपाई के विभिन्न प्रकारों को समझाइए। क्या है, रंगाई एवं छपाई में आपको सबसे पहले अंतर बताना है और छपाई के विभिन्न प्रकारों को आपको समझाना है। इसके बाद write down the about the finishes of water and flames. क्या है, write down the about the finishes of water and flames resistance on cloth. क्या है, write down the about the finishes of water and flame resistance on cloth. इसके बाद इसका क्वेश्चन हिंदी में क्या है, हिंदी में क्वेश्चन आपको दिया गया है, जल अभेद्य एवं अग्नि अभेद्य हेतु वस्त्रों पर दी जाने वाली परिसज्जा के बारे में समझाइए। किस परिसज्जा के बारे में, जल अभेद्य एवं अग्नि अभेद्य हेतु वस्त्रों पर दी जाने वाली परिसज्जा पर आपको एक बारे परिसज्जा के बारे में लिखना है।
इसके बाद लास्ट क्वेश्चन हमारे पास नाइन है, जो हमारे पेपर का लास्ट क्वेश्चन है। Explain the design and colours used in Kashmiri shawls, यानी कश्मीरी शॉल में उपयोग होने वाले नमूनों एवं रंगों का वर्णन कीजिए। क्या है? कश्मीरी शॉल में उपयोग होने वाले नमूनों व रंगों का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर ये आपका होम साइंस का थर्ड ईयर का थर्ड सेमेस्टर का बीए होम साइंस का थर्ड ईयर का फिफ्थ सेमेस्टर का क्वेश्चन पेपर है, जो आपको हमने आपको सारे क्वेश्चंस दिखा दिए हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो इन क्वेश्चंस को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। अगर आप इसकी PDF Download करना चाहते हैं तो आपको गूगल पर सर्च करना होगा, Hindustan Knowledge आपको सर्च करना होगा, तो वहाँ पर आपको Hindustan Knowledge डॉट कॉम एक वेबसाइट मिलेगी, उस पर आपको क्लिक करना है। आपको थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको मेनू बार मिलेगा, वहाँ पर आपको मॉडल पेपर का सेक्शन मिलेगा, वहाँ पर आपको मिलेगा बीएससी का, तो वहाँ बीएससी पर क्लिक करके आप लोग इसकी जो है वो PDF Download कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।